सो है गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Adani Power को लेकर। Adani Power को लेकर डिस्कस करेंगे इसके कल के लेवल्स कैसे हो सकते हैं, ठीक है, डाटा वगैरह कैसा है और इस स्टॉक को लेकर मैंने जो लेवल्स दिए थे लगभग वो अचीव होते हुए नजर आए। पहला टारगेट तीन सौ अड़तालीस का अचीव हुआ, दूसरा तीन सौ अस्सी रुपये का हमारा टारगेट है, लगभग तीन सौ सत्तर के आसपास स्टॉक पहुंचा हुआ है। मे भी कल के दिन ये जो ना इसे भी अचीव कर लेगा। तो यहाँ पर आप लोग देखो काफ़ी शानदार रैली बनी है। इस रैली बनने के पीछे कुछ ना कुछ रीजन थे, वो मैंने आपको हमारी प्रीवियस वीडियो में बताए थे। एक तो आप लोग देखोगे पच्चीस करोड़ के आसपास जो शेयर है वो प्लेज थे Adani Power के, उन्होंने रिलीज कर लिया Adani Group ने। उसके बाद आप लोग देखोगे एक जो ना अभी प्रमोटर ग्रुप है जिसके द्वारा जो शेयर है वो परचेज किए गए थे मार्केट से। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली Adani Group से रिलेटेड, जो अभी के टाइम आप लोग देखो सितंबर के फर्स्ट वीक में हुई थी और जिसका असर आप लोग देखो स्टॉक के ऊपर हमें अच्छे तरीके से देखने को मिल रहा है। और ये सारी चीज़ें आप लोग देखो कब हो रही है, ये हो रही है अडानी के ऊपर रिपोर्ट जो थी उसका फैसला आने से पहले। पंद्रह तारीख को आपको पता है फैसला आना है और उससे पहले अगर ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है तो भाई क्लीन चिट का सिंपल सा संकेत आते हुए नज़र आ सकता है। बट ये भी नहीं कह सकते कि क्लीन चिट बिल्कुल मिलेगी कंपनी को, ग्रुप को। क्यों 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 इसे मामले हैं जिनमें जो Adani Group है वो इन्वॉल्व है, जिनके अंदर दोषी पाया गया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। कुछ एक आप लोग देखो खबरें भी आई हैं, उन खबरों के दम पर कितना असर रहेगा Adani Group के ऊपर मंडे के दिन, कल के दिन, यानी कि वो देख लेते हैं। यहाँ पर आप लोग देखोगे लगभग अट्ठाईस पॉइंट पाँच मिलियन की वॉल्यूम है, यानी दो करोड़ पिचासी लाख के करीब। तो चलिए भी जानते हैं सबसे पहले जो न्यूज़ आई है Adani Group के लिए वो काफ़ी अच्छी है, जिसका कितना असर पॉजिटिव रहेगा वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे Adani Group के लिए जो न्यूज़ आई है वो ये है कि अडानी ने जापान के कॉर्पोरेट घराने से मिलाया हाथ, ग्रीन हाइड्रोजन के लिए बड़ी डील। तो ग्रीन हाइड्रोजन जो आप लोग देखोगे फ्यूचर प्रोजेक्ट है, उसके ऊपर जो ना भी कंपनी जो Adani Group है वो आप लोग देखोगे जापान के कॉर्पोरेट घराने के साथ जो ना भी मिलकर काम करेगा। ऐसा जो ना भी ये हमें अपडेट आते हुए नजर आई है, जिसका इफेक्ट आप लोग देखोगे Adani Group के ऊपर हमें देखने को मिलेगा। खासतौर पर Adani enterprises कंपनी से रिलेटेड अगर ये मामला है तो वहाँ पर ज़्यादा असर रहेगा। बट Adani Group के लिए बहुत अच्छी अपडेट है कि भाई आप लोग देखोगे इतनी ज़्यादा परेशानियों का सामना करने के बाद अब जो ग्रुप है वो फिर से उभर रहा है। ऐसे में Adani enterprises की सब्सिडरी ने ग्रीन अमोनिया और ग्रीन हाइड्रोजन के मार्केटिंग के लिए आप लोगों के जापानी कॉर्पोरेट घराने कोवा समूह के साथ ज्वाइंट वेंचर स्थापित करने के लिए साझेदारी की है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, ज्वाइंट वेंचर हुआ कोवा समूह के साथ, जो कि एक जापान का है। तो ये अपडेट आई है, इसका पॉजिटिव असर आप लोग देखोगे कल के दिन, मंडे के दिन आप लोग देखोगे स्टॉक्स के ऊपर देखने को मिलेगा Adani Group के। तो चलिए अब जानते हैं भाई जो दूसरी खबर है वो, लेकिन उससे पहले जानेंगे इसके लेवल्स वगैरह कैसे हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे Adani Power से रिलेटेड जो डाटा देखने को मिला है, प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी, तीन सौ दस, तीन सौ अट्ठावन रुपये, ओपन हुआ तीन सौ साठ, तीन सौ सत्तावन का स्टॉक ने लो लगाया, फिर तीन सौ बहत्तर का हाई। तो स्टॉक में काफ़ी अच्छी रैली बनी तीन परसेंट के आसपास। और यहाँ पर आप लोग देखोगे मार्केट प्राइस के ऊपर दो हज़ार तीन सौ पिचासी क्वान्टिटी आपको ये बाय क्वान्टिटी देखने को मिले, बाय ऑर्डर लगा हुआ है। इस सब के चलते डिलीवरी पोजीशन काफ़ी शानदार, साढ़े पचास परसेंट के आसपास डिलीवरी उठाए गए, जिनमें शेयर ट्रेड हुए हैं दो करोड़ साठ लाख, एक करोड़ तीस, इकतीस लाख के करीब डिलीवरी उठी है। डिलीवरी शानदार उठी है। प्लस आप लोगों को छोटा सा बाय ऑर्डर और ये जो खबरें आई हैं इनका पूरा का पूरा पॉजिटिव असर स्टॉक के ऊपर हमें देखने को मिलेगा। तो चलिए देख लेते हैं एक बार इसका चार्ट, फिर आपको बताएंगे जो खबर है वो पूरे Adani Group के लिए रहने वाली है और उसका कितना असर आने वाला टाइम में स्टॉक के ऊपर होगा, वो मेन बात है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी स्टॉक को मैंने जो ना अभी इस लेवल के आसपास आपको रेकमेंड किया था, ठीक है। ये मैं बोल देता हूँ कि स्टॉक मैंने यहाँ पर रेकमेंड किया था जब ये स्टॉक के ऊपर OCCRP की रिपोर्ट आई थी, ठीक है, स्टॉक में गिरावट हुई थी, जिनकी पहले से होल्डिंग थी ऊपर के भाव से, यहाँ से कहाँ से भी आपने खरीदा हो, ओसीसी रिपोर्ट आने के बाद मैंने आपको बोला पेशेंस रखिए, स्टॉक नीचे में आ रहा है तो स्टॉक को और खरीद लेना, लेकिन यहाँ पर आपको जो अभी पैनिक सेलिंग नहीं करनी है। तो जैसे स्टॉक नीचे आया, मौका था, वहाँ से जिसने भी स्टॉक को परचेज किया उसके बाद आप लोग देखोगे स्टॉक ने पीछे मुड़ के नहीं देखा, स्टॉक नॉन स्टॉप आप लोग देखोगे भागते हुए नजर आ रहा है। पहले तीन सौ अड़तालीस का लेवल टच किया, उसके बाद हल्का सा फॉल स्टॉक में बना, फिर तीन सौ चौंतीस का हमारा सपोर्ट था, वहां से स्टॉक ने फिर से सपोर्ट लिया और ऊपर में तीन सौ अस्सी रुपये का हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है लगभग तीन सौ सत्तर के आसपास जो शेयर है वो पहुंच चुका है। तो ऐसे में यहाँ से आपका जो स्टॉप लॉस है वो ट्रेलिंग आपको करना है। अब हमारा जो यहाँ से स्टॉप लॉस होगा वो तकरीबन आप लोग देख तीन सौ साठ रुपये का स्टॉप लॉस होगा और नीचे में जो सेकंड सपोर्ट है वो रहेगा तीन सौ बावन का। तो ये दो सपोर्ट निकले हैं, इनमें से आपका जो मन करे वो आप लोग ऐसा लेके चल सकते हो। तीन सौ अस्सी का टारगेट इसका ऊपर में रहने वाला है। तो ये इसके लेवल रहेंगे, इन लेवलों के ऊपर फोकस कीजिए। अब जानते हैं अभी डिटेल में जो खबर हमें देखो आते हुए नजर आई थी कुछ टाइम पहले, लेकिन उसका असर आप लोग देखोगे अडानी जो हिंडनबर्ग मामला है उसके ऊपर पूरे तरीके से पड़ेगा, ठीक है। Adani Hindenburg मामला जो आप लोग देखो पंद्रह तारीख को सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर फैसला सुनाने जा रहे हैं, तो उसका बहुत ज़्यादा असर स्टॉक के ऊपर, Adani Group के ऊपर आएगा। तो चलिए जानते हैं डिटेल में। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे बिजनेस स्टैंडर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर हमें जो अभी अपडेट देखने को मिली है, जिसके अंदर आप लोग देखोगे अडानी समूह के शेयरों में निवेश करने वाले आठ में से छः फंड अब बंद हो गए हैं। इसके ऊपर मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, लेकिन डिटेल वीडियो नहीं लेकर आया था। आज हम डिटेल में जानेंगे क्या है ये मामला। इन फंडों के बंद होने से सेबी के लिए आप लोग देखोगे भी इन वाहनों के अंतिम लाभार्थियों तक, यानी कि जो इनसे बेनिफिशियरी जिनको जिनको बेनिफिट हुआ था, ठीक है, उन सब तक पहुंचने की चुनौती खड़ी हो गई है। क्या चुनौती खड़ी हुई है यहाँ पर आप लोग देखोगे, मिंट ने नियामक फाइलिंग का हवाला देते हुए बुधवार को बताया कि अडानी समूह से जुड़े लोगों द्वारा समूह की सूचीबद्ध कंपनियों के शेयर खरीदने के लिए कथित तौर पर इस्तेमाल किए गए आठ सार्वजनिक फंडों में से छः को बंद कर दिया है। और ये फंड बरमूडा और मॉरिशस में स्थित है। तो बरमूडा और मॉरिशस के अंदर जो फंड स्थित थे, जिनके अंदर आप लोग देखोगे अडानी हिडनबर्ग मामला जब आई रिपोर्ट आई थी हिडनबर्ग की, उसमें भी इन्होंने बोला था कि मॉरिशस में इनके फंड्स हैं, यानी कि वहाँ से आप लोग सेल कंपनियाँ चलाते हैं जो Adani Group के अंदर ही पैसा लगाती थी और जिससे Adani Group के शेयरों में ये मैनिपुलेशन करके पंप लाया गया था। ये सारे आरोप लगाए गए थे। और उनमें से आप लोग देखोगे सेबी ने पाया कि भी टोटल आठ फंड थे जिनमें से छः बंद हो गए हैं और जिनके लाभार्थियों तक पहुंचना बहुत ज़्यादा कठिन है, ये सेबी का कहना है। इसके चलते रिपोर्ट में कहा गया है कि इन फंडों के बंद होने से भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के लिए इन वाहनों के अंतिम लाभार्थियों तक पहुंचने में बहुत बड़ी चुनौती पैदा हो गई है। ऐसे में और क्या है, हालिया रिपोर्ट में खोजी पत्रकारों के एक वैश्विक नेटवर्क, ठीक है, संगठित अपराध और भ्रष्टाचार रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट यानी OCCRP ने बताया कि अदानी परिवार के संबंध रखने वाले लोगों ने समूह संस्थाओं में महत्वपूर्ण हिस्सेदारी रखने के लिए इन फंडों का इस्तेमाल किया। संभवतः देखें तो देश के जो कानून है का अधिकतम उल्लंघन किया गया, यानी कि किस प्रकार से बोल रही है कि भाई Adani Group के जो भी रिश्तेदार थे, जो कुछ भी लगा रिलेटिव में थे, वो सीधे तौर पर Adani Group के अंदर पैसा नहीं लगा सकते थे, लेकिन वो उन्होंने जो ना भी इन फंडों के जरिए इनके Adani Group के अंदर पैसा लगाया है, ऐसा OCCRP की रिपोर्ट में जो ना भी आरोप लगाया गया है। मिंट की रिपोर्ट में कहा गया है कि इनमें से कुछ फंडों को बंद कर दिया 2000 बंद करना 2020 में सेबी द्वारा जांच शुरू करने के बाद हुआ है। तो ये एक बहुत बड़ा जो ना भी एक आ, सवाल पैदा हो जाता है। घटनाक्रम से पता चलता है कि सेबी द्वारा अब बंद की गई संस्थाओं की जांच करने के शुरुआती कदम से नियामक यह निर्धारित करने में मदद मिलेगी कि क्या उन्होंने अदानी समूह के शेयरों में हेरफेर करने में भूमिका निभाई थी। इन फंडों के बंद होने के साथ सेबी को अब संबंधित जानकारी तक पहुंचने में कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। इन संस्थाओं के अंतिम लाभार्थी यह जोड़ा गया है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली है। कौन कौन से फंड है जिनको जो है अभी समय से पहले बंद कर दिया गया है, ये एक आश्चर्यजनक बात भी है, ये सेबी ने बोला है भाई। ठीक है, तो चलिए जानते हैं डिटेल में। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे कौन कौन से फंड है। मॉरिशस स्थित asset trend and investment private limited जो अप्रैल 2010 में स्थापित किया और 2019 में बंद कर दिया। Lingo trading and investment private limited दिसंबर 2009 में इसको निर्मित किया गया और 2015 में इसको भी बंद कर दिया गया। मिड ईस्ट जो ocean trade and investment private limited है, इसको सितंबर 2011 में स्थापित किया गया और अगस्त में बंद कर दिया गया इसी पिछले साल, ठीक है, 2022 में आप लोग जो अगस्त में बंद कर दिया गया। ईएम जो रिसर्जेंट फंड की स्थापना मई 2010 में की गई थी और पिछले साल फरवरी में इसे बंद कर दिया गया। मिंट ने कहा, मई 2010 में स्थापित एशिया विजन फंड ने अप्रैल 2020 में परि जो परिसमापक नियुक्त किया और समापन की प्रक्रिया में है अभी के टाइम आप लोग देख सकते हो अभी। तो इन्हें ये आरोप लगाए गए। मई 2008 में स्थापित एक fund emerging India focus fund सक्रिय बना हुआ है, ठीक है, अभी भी है। दिलचस्प बात यह है कि इनमें से कुछ फंड बहुत ही कम समय में बंद हो गए हैं, जो ऐसे फंडों के लिए असामान्य था। बरमूडा पंजीकृत ग्लोबल अपॉर्चुनिटीज फंड जो 6 जनवरी 2005 को ओपन हुआ है, पंजीकृत किया गया और 12 दिसंबर 2006 को बंद कर दिया गया। तो ये कुछ एक मामले सामने आते हुए नजर आए हैं। तो इन सब के ऊपर आप लोग देखोगे सेबी की निरंतर जांच जारी है, ठीक है। तो दो मामलों के ऊपर अभी तक जांच नहीं हुई, चौबीस चौबीस थे टोटल, जिनमें से बाईस पर जांच हो चुकी है, जिसकी रिपोर्ट जो सबमिट है वो कर दी है, उसके ऊपर फैसला आएगा पंद्रह तारीख को। देखते भी पंद्रह तारीख को क्या कुछ मामला रहता है। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके रखिए ताकि Adani Group से रिलेटेड कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। Thank you for watching the video.